Hello everyone, my name is Ramasray Rai, welcome at MMC। तो गाइज आज के इस लेक्चर में Lecture 2 है, जिसमें मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके onewordsubstitution को डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो एक एक लेक्चर को अच्छे से लेते चलिए और सीखते चलिए, हम लोग एंजॉय करेंगे, सीखेंगे भी। ध्यान दीजिएगा कि one who is 100 years old, इसका जो वन वर्ड होगा क्या होगा, कोई एक ऐसा व्यक्ति जो एक सौ मतलब सौ साल का हो गया हो तो उसे हम लोग सेंटेनेरियन कहते हैं। सेंटेनेरियन मतलब होता है जो 100 साल का है, ऑक्टोजेनेरियन जो 80 साल का है, सेप्टुआजेनेरियन जो 70 साल का है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं सेंटेनेरियन वह व्यक्ति होता है जो 100 साल तक जीवित रहता है। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो 100 साल तक देख सकते हैं, 100 ईयर किसी का पूरा हो गया, किसी बुजुर्ग व्यक्ति का तो 100 ईयर लगा दिया गया। भाई जितने दिन का वो होता है व्यक्ति उतना लगाया जाता है 100 ईयर का। कुछ लोग 105 ईयर्स के हो जाते हैं, 6 ईयर। आप देख लीजिए ये 101 ईयर के हो गए हैं, ठीक है। देख रहे हैं अपनी पत्नी से किस भाव से और किस प्रेम से, जिस जोश से वो अपने समय में मिला करते थे, उसी उत्साह उसी रुचि के साथ, क्योंकि व्यक्ति का दिल अगर अच्छा हो तो कभी बूढ़ा नहीं होता है। नेक्स्ट है अ पर्सन्स फर्स्ट स्पीच क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में भी कई बार आया है। तो उसे हम लोग बोलते हैं मैडन। मैडन माने होता है first speech given by a person first time, उसे हम लोग बोलते हैं मैडन बोलते हैं। नेक्स्ट है, आप देख सकते हैं, uh, young unmarried women are virgin, एक ये भी वर्ड, वर्ड यूज होता है। और, uh, मैडन माने होता है एडजेक्टिव में अनटच्ड अनएक्सप्लोर्ड। तो देख सकते हैं इसके दो मीनिंग है। तो मेडन स्पीच माने इससे पहले आपने नहीं दिया था, और मेडन माने होता है वुमेन भी होता है, दोनों वर्ड होते हैं इसके, ठीक है। तो देख सकते हैं ये वुमेन है, अनटच्ड अनमैरिड वुमेन को भी हम मेडन कहते हैं, और मेडन माने फर्स्ट स्पीच भी हम लोग कहते हैं। देख सकते हैं it's very nice image and with the help of image you understand. Maiden प्रथम होता है। Sunrisers Hyderabad beat Royal Challengers Bangalore by 8 runs to win maiden IPL title. देख सकते हैं हिंदी में सनराइजर्स हैदराबाद ने रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु को 8 रन से हराकर प्रथम आईपीएल खिताब जीता। तो प्रथम मतलब इसे बोलेंगे हम लोग मेडन बोलेंगे। Next, a decision on which all are agreed. जैसे किसी ऑर्गेनाइजेशन ने ऐसा या जज ने ऐसा निर्णय दिया कि जिसमें सारे के सारे लोग खुश हैं उस डिसीजन पे, उसे हम लोग क्या कहते हैं, यूनानिमस कहते हैं। जिसपे सारे लोग खुश हैं उस डिसीजन से, उसे हम लोग यूनानिमस कहते हैं। कहते हैं ना, ऑलवेज यूनानिमस स्पीच, यूनानिमस जो रिजल्ट होता है उससे दोनों पार्टी अग्रीड होती है। जैसे अभी, अ, बाबरी मस्जिद पे आया था, यूनानिमस था, दोनों पार्टी अग्रीड हुए। देख सकते हैं यूनानिमस का मतलब सर्वसम्मत। The Hindi film Newton India's official entry to Oscar two thou-, uh, two, uh, two thousand Was the unanimous choice है ना फीफाज सिलेक्शन कमेटी। तो आप देख सकते हैं पूरा हिंदी में भी इसका बेहतरीन वर्णन है। नेक्स्ट है one for whom the whole world is one's home, कोई ऐसा व्यक्ति जिसके लिए पूरी दुनिया ही उसके घर जैसा हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं? व्हाट वी से, उसे हम लोग बोलते हैं कॉस्मोपॉलिटन बोलते हैं। उसे हम लोग बोलते हैं कॉस्मोपॉलिटन बोलते हैं। कॉस्मोपॉलिटन की हिंदी मीनिंग होगी विश्व प्रेमी, कोई ऐसा व्यक्ति जिसे पूरे ध-, सभी धर्मों से प्रेम हो, सभी देश से लगाव हो। देख सकते हैं cosmopolitan is the ideology that a human being belong to a single community based on a shared morality. Person who adhere to the ideas of cosmopolitan, any one of its forms, it's called a cosmopolitan. ठीक है, कॉस्मोपॉलिटन मतलब विश्व प्रेमी होता है। जॉब विदाउट सैलरी, कोई ऐसी जॉब मिल जाए जिसमें सैलरी ना मिले आपको, उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो डेफिनेटली उसे हम लोग क्या बोलते हैं? ऑनररी बोलते हैं। ता-, सम्मान की नौकरी होती है, ऑनररी होती है। An honorary title और membership of a group is given to held as honour only without service और pay, holding such a position और ऑफिस। ठीक है, ऑनररी होता है, उसमें सम्मान मिलेगा लेकिन आपको पैसा नहीं मिलेगा। A cure for all disease बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये बहुत बार एग्जाम में भी आया है। उसको हम लोग बोलते हैं पैनासिया, जिसको हिंदी में हम कहते हैं रामबाण औषधि कहते हैं। रामबाण औषधि, पैनासिया कहते हैं ना, कोई ऐसी दवा हो जिसमें हमारा सारा समस्या दूर हो जाए। देख सकते हैं ना, a remedy for all ills are difficulties, ये पेनेसिया है, ये मेडिसिन ऐसी है जो पेनेसिया है, जो आपके सारे दर्द को, सारे रोग को दूर कर सकती है। इसे रामबाण औषधि कहते हैं। देख सकते हैं मेडिटेशन जो होता है, एक पैर पे खड़े होना स्वच्छ वातावरण में, वो क्या होता है? पेनेसिया होता है, रामबाण औषधि होता है। One who knows many languages, वह व्यक्ति जो बहुत सारी भाषाएँ जानता है, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम लोग पॉलीग्लॉट कहते हैं। देखिए पॉली का मतलब होता है मेनी होता है, ठीक है, पॉली का मतलब क्या होता है? मेनी होता है। और G L O T, glot माने क्या होता है? आपका जो टंग होता है, गला होता है, उसे हम लोग ग्लॉट कहते हैं। तो मेनी टंग, इसका मतलब बहुत सारी चीज़ें आप जान, जैसे बहुत सारे होते हैं, स्पीकिंग और राइटिंग सेवरल लैंग्वेजेस, मल्टीलिंगुअल, है ना, कंपोज्ड ऑफ, है ना, numerous linguistic groups, containing matter in several languages, composed of elements from different languages, widely diverse as in ethnic cultured origins. तो देख सकते हैं बहुत सारे टंग हैं, बहुत सारे ग्लॉट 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 है ना, तो बहुत सारे। A place where animals are kept, तो बहुत सिंपल सी बात है, जहाँ पे एनिमल रखे जाएँगे भाई वो जू ही होगा, वो बच्चा बच्चा जानता है जू। देख सकते हैं कितना सुंदर प्यारा सा जू है।
Everyone loves to visit zoo, I love to visit zoo. आपको भी जहां मौका मिलता देख सकते हैं, बच्चे देखिए एंजॉय कर रहे हैं जू के साथ चिड़ियाघर में, और हाथी को देखिए क्या दे रहे हैं, फूड दे रहे हैं, भोजन दे रहे हैं। That which can not be carried, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, एक होता है पोर्टेबल और ये होगा पोर्टेबल, है ना। पोर्टेबल माने क्या होता है, सॉरी पोर्टेबल होगा ना कि पोर्टेबल होगा, सॉरी पोर्टेबल। जो चीज़ें पोर्टेबल आसानी से ले जाई जा सके उसे हम लोग पोर्टेबल कहते हैं। जैसे ये सिस्टम जो है वो हमारा पोर्टेबल है। पोर्टेबल माने शुद्ध पानी होता है, ऐसा पानी जिसे हम पी सकते हैं, तो ये पोर्टेबल है। कहते हैं ना हमारा ये चीज़ पोर्टेबल है। A writer who steals the ideas from others, ऐसे कुछ राइटर होते हैं किसी के कॉपी कट पेस्ट कर लेते हैं, और कुछ लोग होते हैं दूसरे किताब से कुछ मैटर चुरा लेते हैं, उसे बोलते हैं प्लेजरिस्ट बोलते हैं, प्लेजरिज्म होता है। जैसे विलियम शेक्सपियर को साहित्यिक चोर भी कहा जाता है कि उन्होंने बहुत सारे राइटर्स की चीज़ें चुरा करके, है ना, थॉमस थ्रोप ने कहा कि ही इज़ अ प्लेजरिस्ट। तो प्लेजरिस्ट माने होता है साहित्यिक चोर। और व्हाट इज प्लेजरिज्म क्या होता है? The plagiarism means to deliberately take and use another person's invention, ideas or writing and claim it directly or indirectly as yours own. ठीक, मतलब एग्जामिनेशन ऑफ डेड बॉडी को english में क्या कहते हैं, तो सभी जानते हैं, वेरी सिंपल, पोस्टमार्टम कहते हैं। लेकिन एक और वर्ड और होता है, मैं आगे बताता हूं, उसे ऑटोप्सी भी कहते हैं। Living autopsy, what happened during a postmortem. तो ऑटोप्सी वर्ड जो है ये भी आप जानते रहिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। देख सकते हैं इस व्यक्ति का क्या हो रहा है, पोस्टमार्टम। बड़ा ही दर्दनाक विषय होता है ये। A speech made to oneself, कोई व्यक्ति अपने लिए जब अपने से ही स्पीच देता है उसे हम लोग बोलते हैं सॉलिलॉक्वी बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसे हम लोग सॉलिलॉक्वी बोलते हैं। देखिए मोनोलॉग ही होता है, एक सॉलिलॉक्वी होता है। मोनोलॉग में क्या होता है, monologue is a literary device used in a drama which is characterised by a long speech. इसमें क्या होता है, मोनोलॉग में लॉन्ग स्पीच होता है। A soliloquy is presented by a single character to himself, herself as an expression of his or her inner thoughts to himself. इसमें भी अपने ही विचार को कहता है, लेकिन वो बहुत शॉर्ट और संक्षिप्त में होता है। मोनोलॉग काफी लंबा होता है। तो Hamlet's act third scene third में oh to be or not to be that is the question, हम जिए या मर जाएं हम क्या करें, तो समझ में नहीं आ रहा है। बहुत अच्छी लाइन है ये। आ कॉमन प्लेस रिमार्क को क्या कहते हैं हम लोग, तो उसे हम लोग बोलते हैं प्लेटिट्यूड। कोई कॉमन प्लेस हो, कोई ऐसा रिमार्क हो, तो उसे हम बोलते हैं platitude. A flat dull are the Trivial remark, especially one uttered as if it were fresh or profound, इसे हम लोग बोलते हैं प्लेटिट्यूड बोलते हैं। That which can not be perished, उसे हम लोग क्या कहते हैं? इम्पेरिशेबल बोलते हैं। जो चीज़ें है ना नष्ट नहीं हो सकती उसे हम लोग क्या बोलते हैं? इम्पेरिशेबल। जो चीज़ें नष्ट ही नहीं की जा सकती, जो अजर हो, जो अमर हो, उसे हम लोग इम्पेरिशेबल कहते हैं। Imperishable beauty, a study of है ना बिब्लिकल है ना वुमेनहुड। तो इम्पेरिशेबल ब्यूटी, ऐसी कोई सुंदरता जो नष्ट ही ना हो, तो सुंदरता क्या है? विचारों की सुंदरता, सोच की सुंदरता, समझ की सुंदरता। द स्टडी ऑफ बर्ड्स को क्या कहते हैं? तो ऑर्निथोलॉजी होता है, जिसमें हम बर्ड का अध्ययन करते हैं, ऑर्निथोलॉजी बोलते हैं। देख सकते हैं the American Ornithology Union and Cooper है ना ऑर्निथोलॉजिकल सोसाइटी। तो देख सकते हैं इसमें बर्ड का अध्ययन किया जाता है। An insect with many legs is called, ऐसा कोई इंसेक्ट जिसके कई लेग हों उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे सेंटीपेड बोलते हैं। सेंटीपेड, पेड, पेड माने पैडल, तो आप देखिए ना पेडल से ही बना हुआ है। पैडल माने क्या होता है? फुट होता है, ठीक है। और सेंटी माने आप जानते हैं ना, मैंने बहुत सारे जिनके पैर होते हैं। देखिए जैसे ये आ, एक कीड़ा है जिसके ढेर सारे पैर हैं, एक नहीं गिन लीजिए कितने पैर हैं आप। यस, भगवान ने जैसे बनाया है। A disease which ends in death, कोई ऐसी बीमारी जिसका अंत मौत से हो तो उसे हम लोग बोलते हैं फैटल। फैटल माने होता है कोई ऐसी बीमारी जो प्राण घातक हो, जो प्राण ले ले, उसे फैटल कहते हैं ना। फैटल मैन कहते हैं, फैटल थॉट्स कहते हैं, फैटल एटीट्यूड कहते हैं। नेक्स्ट है government in which all religions are honoured, कोई ऐसा गवर्नमेंट जिसमें सारे आ, जो धर्म हैं तो होते हैं सेक्युलर, जैसे India is a secular country, यहाँ पे सभी समुदाय के लोग रहते हैं, खुश हैं। देखिए क्या है, हमारे पांचों समुदाय के लोग हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, हम हैं आपस में भाई भाई, ये हम सब लोग मिल करके एक ताकत होते हैं और जिसका मुकाबला पूरा दुनिया नहीं कर सकता है, और ये सच्चाई है, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। तो this is one who lives among strangers, उसे हम लोग क्या कहते हैं, बताइए क्या कहते हैं? उसे हम लोग एलिन कहते हैं। One who lives among stranger, देख सकते हैं ये एक इमेज है जो एलिन का एक इमेज है। नेक्स्ट है a word no longer in use, कोई ऐसा वर्ड जो अब यूज ही ना हो तो उसे हम लोग बोलते हैं एब्सोल्यूट बोलते हैं। एब्सोल्यूट मतलब कोई ऐसी चीज जो अब यूज में ना आती, एब्सोल्यूट अप्रचलित है ना। 1959 एब्सोल्यूट लॉज है ना scrapped by Modi government in a less than 2 years time, है ना। ग्यारह सौ उनसठ अप्रचलित कानूनों को मोदी सरकार द्वारा 2 साल में कम समय में खत्म कर दिया गया, ठीक है। तो इसे एब्सोल्यूट कहते हैं। A person who is more interested in himself rather than anything that is going on around, उसे हम लोग क्या कहते हैं?
तो कोई a person who is more interested in himself, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग बोलते हैं इंट्रोवर्ट। जो अपने में ही मस्त रहता है वो इंट्रोवर्ट होता है, और जो दूसरे में इंटरेस्ट लेता है उसे एक्सट्रोवर्ट कहते हैं। देखिए एक तो आपका क्या हो गया, ये हो गया आपका इंट्रोवर्ट, मतलब जो अपने में सीमित रहे। एक्सट्रोवर्ट मतलब वह व्यक्ति जो एक्स्ट्रा इंटरेस्ट लेता हो, एक्सट्रोवर्ट कहते हैं। ठीक है, एक होता है एम्बीवर्ट होता है। तो एम्बीवर्ट माने होता है जो व्यक्ति ना बहुत ज्यादा बोलता हो ना बहुत ज्यादा चुप रहता हो, मतलब आवश्यकता के अनुसार वह चुप भी हो जाता है और आवश्यकता के अनुसार वो क्या हो जाता है, बोलता भी है, जैसी उसकी आवश्यकता होती है। देखिए ये इंट्रोवर्ट है, ये भाई साहब क्या है, इंट्रोवर्ट हैं, एकदम शांति से बैठे हैं। मैडम क्या है, एक्सट्रोवर्ट हैं। तो इंट्रो मतलब जो अपने में इन ही रहे, एक्सट्रोवर्ट मतलब देखिए धमाधम बोलने वाला, और एम्बीवर्ट मतलब जो ज्यादा ना बोले। नेक्स्ट है a person who gets help or advice from a lawyer or many professional, उसे क्या कहते हैं, क्लाइंट कहते हैं। भाई जो क्लाइंट होता है वही तो लॉयर वगैरह से लेता है, है ना। व्हाट आवर क्लाइंट से, क्या हमारे क्लाइंट्स कहते हैं, हमें अपने क्लाइंट्स के हिसाब से चलना। A sneering person who always find faults, बहुत सारे ऐसे लोग दुनिया में होते हैं ना, दूसरे में कमियाँ ढूंढते रहते हैं, और सच्चाई यही है वही व्यक्ति सबसे ज्यादा कमियाँ ढूंढता है जो जिसमें कमियाँ होती हैं, वो सिनिक पर्सन होता है, वो सिनिक स्टाइल में रहता है, उसे हम लोग सिनिक पर्सन कहते हैं। Many people are cynic, right? I don't like cynic people, right? तो they are called cynic people. I don't like cynic. Cynic atmosphere होता है, बहुत सारे लोग सिनिक होते हैं, सिनिक सोच के होते हैं, सिनिक विचार के होते हैं, है ना। तो बहुत सारे many people are cynic of nature. तो नेक्स्ट देखिए, सिनिक का मतलब होता है बोले तो सन की, है ना, एक ऐसा बंदा जो सिर्फ फालतू ही, है ना, ढूंढता है या फाल सॉरी फॉल्ट ही ढूंढता है। कोई ऐसा व्यक्ति जो फॉल्ट ढूंढता है, दूसरे में कमियाँ ढूंढता है। A place for keeping bees, जहाँ पे मधुमक्खियाँ रखी जाती हैं उसे क्या कहते हैं, उसे हम लोग अपायरी कहते हैं। क्या कहते हैं, अपायरी कहते हैं। जहाँ पे मधुमक्खियाँ रखी जाती है उसे अपायरी कहते हैं। छत्रदानी जिसे हम लोग कहते हैं, देखिए ये मधुमक्खियों का जो पालन किया गया है वो क्या है, अपायरी है। बहुत सारी मधुमक्खियाँ आप देख सकते हैं, इनका पालन करते हैं बहुत सारे लोग। A long journey specially by sea, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग वायज कहते हैं। जो समुद्र के द्वारा हम लोग जर्नी करते हैं उसे हम लोग वायज कहते हैं। वायज बहुत लोगों को पसंद होता है, इवन मुझे बहुत पसंद है, और थोड़ा रिस्की जरूर लोग मानते हैं, लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग होता है। अब इसमें इस तरह कोई वायज पे जाए कितना खूबसूरत शाम होगा, कितनी खूबसूरत रातें होंगी, कितना खूबसूरत एटमॉस्फेयर होगा, कितनी खूबसूरत जर्नी होगी। तो देख सकते हैं वॉयज अगर यहाँ मिल जाए तो फिर पूछिए मत, कितनी सुंदर वॉयज है, कितनी सुंदर समुद्री यात्रा है और धरती पर बहुत सारी चीज़ें हैं। A short walk for pleasure, उसे हम लोग क्या कहते हैं, स्ट्रॉल कहते हैं। जो खुशी के लिए हम लोग थोड़ा बहुत टहलते घूमते हैं ना, उसे हम लोग स्ट्रॉल कहते हैं। जॉयस जर्नी जो होती है उसे हम लोग स्ट्रॉल करते हैं। बहुत सारे लोगों को स्ट्रॉल करने का शौक होता है, बहुत सारे लोग स्ट्रॉलिंग करते भी हैं। देख सकते हैं madam is doing strolling with her baby. ऐसे एटमॉस्फेयर में आराम से बच्चा भी इंजॉय कर रहा है, मैडम भी इंजॉय कर रही हैं। तो स्ट्रॉल है, बहुत सारे लोग करते हैं। आप देख सकते हैं बोथ आर स्ट्रॉलिंग, है ना, both are running, both are enjoying, तो इसे हम लोग स्ट्रॉल कहते हैं। A place where government or public records are kept, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे आर्चिव कहते हैं। जहाँ पे गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स रखे जाते हैं उसे हम लोग आर्चिव कहते हैं। आर्चिव वो प्लेस होता है जहाँ पे गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स रखे जाते हैं, जहाँ पे गवर्नमेंट रिकॉर्ड बनाए जाते हैं। आप देख सकते हैं ये गवर्नमेंट रिकॉर्ड की सारी किताबें अच्छे से रखी हुई हैं, सुंदर तरीके से रखी गई हैं, प्रॉपर तरीके से रखी गई हैं। आर्चिव मीन्स आप जानते हैं ऐतिहासिक दस्तावेजों का संग्रह है, जगह, संस्था या लोग के समूह के बारे में जानकारी प्रदान करने वाले रिकॉर्ड्स, ये सारे रखे जाते हैं। A person who kill somebody specially for political reason, उसे क्या कहते हैं, तो उसे असेन कहते हैं, है ना, उसे असेन कहते हैं। और आप देख सकते हैं असेन मतलब किसी को पॉलिटिकल रीजन से मार देना। आप देख सकते हैं मूवी जरूर देखा होगा आपने, बाहुबली में कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, क्योंकि वो मजबूर था, वो केवल अपने राजमाता का आदेश का पालन करता था, तो उसे मारना ही एक विकल्प था। और ये देख सकते हैं बाहुबली का एक सीन है, आपने जरूर मूवी देखी होगी और दिल को टच कर जाती है। जियो रे जियो मेरे बाहुबली, बड़ी सुंदर, बहुत अच्छी मूवी है, पिक्चराइजेशन बहुत सुंदर। A person who opposes another, उसे हम लोग एंटागनिस्ट कहते हैं। कुछ लोगों का नेचर होता है ना हमेशा अपोज करना, एंटागनिस्ट कर देना, एंटागनिज्म होता है। एंटागनिस्ट टाइप के लोग पीपल होते हैं जो हमेशा अपोज करते रहते हैं। One who opposes or contends with another and adversary opponent, इसे हम लोग क्या कहते हैं, एंटागनिस्ट कहते हैं। A person carrying a message from one another, तो ये आप जानते ही हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। वन प्लेस टू अनदर, तो इसे मैसेंजर कहते हैं। मैसेंजर आप जानते ही हैं ना, जैसे कि मैसेंजर कोई लेटर को और चीज़ों को लेके जो जाता है उसे हम लोग मैसेंजर कहते हैं। देख सकते हैं a person who carries messages from one place to another, उसे हम लोग क्या कहते हैं, मैसेंजर कहते हैं। तो गाइज आज के इस लेक्चर में मैंने मोस्ट थर्टी इंपॉर्टेंट आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन डिस्कस किया। Guys I am very sure कुछ जरूर एंजॉय किया होगा आपने, कुछ एंजॉय किया तो प्लीज लाइक द वीडियो, नहीं तो you can dislike the video. And if you are new please subscribe the channel and press the bell icon So you will be notified with our latest videos. And one more request, please share the link to your friends near, dear and sweetheart one. And at last, please and please do not forget to send your valuable feedbacks. According to your feedbacks, I'll be working. So guys, thanks for joining with me. Good day all and take care all.